आप सभी को दशहरे की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। और आज मैं बहुत दिनों बाद जो है वीडियो डाल रही हूँ। I hope आप सब अच्छे होंगे और मेरी थोड़ी सी तबीयत भी मतलब ख़राब हो गई है <laughs> इस नवरात्रि पूजा में। मैं थोड़ा सा एग्जॉस्ट फील कर रही हूँ और इसीलिए मेरी वीडियो भी नहीं आ रही थी बहुत दिनों से, क्योंकि मैं थोड़ा थोड़ा नहीं बोलूँगी, मैं काफ़ी ज़्यादा बिज़ी हो गई थी। हमारे सोसाइटी में बहुत ही धूमधाम से इस नवरात्रि पर्व को मनाया जाता है और उसमें मैं इंचार्ज बनी थी और बहुत सारी मेरे ऊपर जिम्मेवारियाँ थी, जिसके चलते मैं वीडियो नहीं डाल पा रही थी। अब मैं कोशिश करूँगी कि रेगुलर वीडियोस आए। तो ये मेरी पहले की ही बनाई हुई केक है और मैंने शूट कर लिया था, इसे एडिटिंग करनी थी बस। तो ये जो केक है मुझे ब्लैक फॉरेस्ट में बनाना था और ये 1.5 केजी का केक है। तो इसका फुल मेज़रमेंट आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा, आप वहाँ जाकर देख सकते हैं। तो इस केक के ऊपर ऐसी डिज़ाइन बनानी है मुझे, जिसके चलते मैंने डेढ़ इंच का ही मुझे जो है गैप देना पड़ा, क्योंकि ये डेढ़ के जी में था, अगर ये दो के जी में होता तो शायद और अच्छे से बन पाता। लेकिन कस्टमर की जैसी डिमांड होती है, हम होम बेकर्स को बनाना ही पड़ता है। तो मैंने बड़ा वाला जो केक टिन है साढ़े छः इंच का लिया है और छोटा वाला जो है साढ़े पाँच सॉरी साढ़े चार इंच का होगा लगभग। तो और ये केक बोर्ड का आप साइज़ भी देख सकते हैं, इस तरीके से मैंने यहाँ पर सारी चीज़ें ली है। और कभी भी जब डिज़ाइन के हिसाब से भी हमें कई बार केक टिन सेलेक्ट करना पड़ जाता है। अगर मैं ये थोड़ा सा और ब्रॉड वाला लेती आ, केक टिन जैसे बड़ा वाला, अगर मैं आठ इंच का लेती या सात इंच का लेती तो ये डिज़ाइन नहीं बन पाती। तो बहुत सोच समझ के जब आपके पास कोई केक का ऑर्डर आता है तो उसको ध्यान से देखिए कि क्या वो फ्लैट केक के ऊपर बनेगा टू लेयर या फिर जो है हमें हाइटेड वाली केक बनानी है। तो थोड़ा सा इस चीज़ को जज करना बहुत ज़रूरी हो जाता है ताकि आपकी जो है केक की डेकोरेशन जो है सुंदर लगे, फाइनल लुक अच्छा लगे। और जब मैंने शुरुआत की थी केक बनाने की तो मेरे दिमाग में एक फिक्स हो गया था कि अगर हाफ के जी का केक है तो हमें छः इंच का लेना है और अगर एक के जी का केक है तो हमें सात इंच का लेना है। और जब भी मुझे सोचती थी कि इसकी हाइट वाली केक मुझे बनानी है, थोड़ा सा छोटा वाला केक लूँ, पर मुझे ऐसा लगता था कि केक ओवरफ्लो होके गिर ना जाए, बहुत सारी चीज़ें डर लगती थी और लगता था कि क्या पता नीचे से कच्चा ना रह जाए। तो शुरू में मैं एक्सपेरिमेंट नहीं करती थी, लेकिन हाँ वो डिज़ाइन उतनी अच्छी दिख के नहीं आती थी। तो इसलिए आप बिल्कुल भी ना घबराएं। अगर आपको लगता है कि वो टॉल है तो आप अगर आपके पास फ्लैट केक टिन है तो आप दो बार में बेक करें और अगर आपके पास टॉल केक टिन है तो आप एक बार में ही बेक कर सकते हैं। जैसे अगर आपको हाफ़ के जी का बनाना है टॉल केक तो आप साढ़े चार इंच का केक टिन यूज़ कीजिए और अगर आपको बनाना है एक के जी का टॉल केक तो आप जैसे मैंने अभी यूज़ किया है वो वाला केक टिन यूज़ कर सकते हैं, साढ़े छः इंच का। तो बस ये ब्लैक फॉरेस्ट केक है और इसके बाहर हम चॉकलेट नहीं लगा सकते थे, तो इसलिए मैंने यहाँ पर चॉकलेट जो है अंदर में डाली है चोको चिप्स, ताकि टेस्ट जो है बिल्कुल बढ़िया से आए। तो बस ये चारों लेयर में इसी तरीके से लगाऊँगी और मैंने अपने वाटर में थोड़ा सा सिरप भी ऐड किया है, चॉकलेट सिरप, जिससे टेस्ट एकदम ऑसम वाला होगा। और ये इतनी दूर जाएगा <laughs> मैं आपको बताऊँगी। ये जो है केक जस्ट मेरे बाजू में ही जाने वाला था, तो मुझे रैप भी नहीं करना था। उन्होंने कहा कि आप जो है इसे अपने घर में ही रखिए, मैं जब बोलूँगी सभी लोग आ जाएँगे, आप मुझे ये केक दे दीजिएगा। एक्चुअली उनके फ्रिज में बहुत सारे सामान भरे थे, तो उन्होंने कहा कि आप ये केक अपने पास ही रखिए। तो इस तरीके से जो है कई बार एकदम पास का भी ऑर्डर आ जाता है और आसपास के पड़ोसी उनको पता है कि मैं फ्रेश बना के केक देती हूँ, तो हर बार मुझसे ही केक लेके जाते हैं। तो मैंने क्या किया था, एक दिन पहले ही इस केक की क्रम कोटिंग करके फ्रिज में रख दी थी और जब भाई पड़ोसी का बर्थडे है तो थोड़ा तो हेल्प करनी ही पड़ेगी आपको। तो मुझे पता था कि मुझे उनकी हेल्प करनी है डेकोरेशन एंड ऑल में, तो इसलिए मैंने जो है एक दिन पहले ही क्रम कोट करके अपने केक को फ्रिज में रख दिया था। तो बस उसके बाद दूसरे दिन मैंने इसे फुल कंप्लीट किया है। और कभी भी क्रम कोट करके रखने से केक जो है अच्छे से सेट हो जाता है, तो उसकी फाइनल आइसिंग बहुत अच्छे से होती है। तो ये रहा मेरा छोटा वाला केक, इसे भी मैं सेम प्रोसेस से बनाऊँगी और वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, इसलिए मैं थोड़ा सा आपको शॉर्ट करके यहाँ पर दिखाऊँगी। और जब उन्होंने मुझे फ़ोटो दिखाई थी कि ये वाला हमें केक चाहिए, उसमें बिल्कुल डीप रेड कलर था, तो मैंने उनसे कहा सामने से कि अगर आपको डीप रेड कलर करवाएंगे अपनी क्रीम की तो हो सकता है कि आपकी क्रीम जो है थोड़ी कड़वी हो जाए। तो उन्होंने कहा कि नहीं, आप थोड़ा लाइट रेड भी करें, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तब जाके हमारी जो है डील फाइनल हुई। एक्चुअली जब बच्चे केक खाते हैं तो मुझे थोड़ा सा डर लगता है बहुत ज़्यादा डीप कलर देने में, क्योंकि फिर वो अंदर जाता है, पेट में खाते हैं हम, मतलब मैं थोड़ा सा कम ही कलर पसंद करती हूँ डालना। और जब शुरुआत में मैं केक बनाती थी घर के लिए भी या फिर बाहर के लिए भी, तो मेरे हस्बैंड बोलते थे अरे कलर मत डालो, कलर मत डालो। मैंने कहा कस्टमर की अगर डिमांड है हमें तो डालना ही पड़ेगा, और अगर वो एग्री हो जाते हैं कि नहीं आप अपने हिसाब से कीजिए, तब फिर आप अपने हिसाब से कर सकते हैं।
तो इस तरीके से मेरा देखिए क्रम कोट करके मैंने इसे फ्रिज में रख दूँगी थोड़ी देर के लिए ताकि अच्छे से सेट हो जाए। और एक वीडियो मैंने बनाई थी बहुत पहले और उसमें मैंने दूध से अपने fondant को ड्राई करने का तरीका बता तो नहीं पाई थी मैं, मैंने सोचा था कि मैं किसी और वीडियो में बनाऊँगी और इस वीडियो में मैं आपको वो चीज़ करके यहाँ पर दिखाऊँगी। तो पहले आप मेरे fondant का साउंड सुनिए कि ये अभी ड्राई होने से पहले कैसा है और ये कितना लूज़ है, आप देख सकते हैं। मैं इसको बेंड करके भी दिखा रही हूँ। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर बिल्कुल गर्म दूध लिया है और इसके ऊपर मैंने रख दिया है अपना ये थाली और इसके ऊपर मैंने इस तरीके से यहाँ पर छोड़ दिया है। अब आप इसे आधे घंटे, एक घंटे, दो तीन घंटे के लिए भूल जाइए और उसके बाद अब चलिए हम यहाँ पर दूसरा काम करते हैं। तो ऊपर की जो केक थी वो ब्लू कलर में थी और नीचे का जो केक था वो रेड कलर में था। तो इसलिए मैं यहाँ पर पाइपिंग बैग की हेल्प से लगा रही हूँ ताकि बिल्कुल इक्वल और इवन हमारा यहाँ पर कलर लग जाए। ब्लू कलर थोड़ा डार्क हो जाता है लेकिन रेड कलर जल्दी रेड नहीं होता। ये मेरे साथ तो अक्सर प्रॉब्लम होता है, अगर आपके साथ भी होता है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपके पास कोई अच्छा सा सॉल्यूशन हो तो वो भी मुझे बताइएगा, मैं वो ज़रूर ट्राई करूँगी। और बस इसी तरीके से जो है मैं अपने क्रीम को लगाऊँगी इक्वल और इवन। और आज भी मैं इतनी ज़्यादा टायर्ड फील कर रही हूँ। आज दशहरा है और वो नौ दिन की थकान <laughs> मैं बता नहीं सकती, लेकिन मैंने कहा नहीं एक वीडियो तो आनी ही चाहिए। पिछले हफ्ते मैंने सिर्फ एक वीडियो डाली थी, बहुत ज़्यादा बिजी थी, तो मैंने कहा नहीं आज एक वीडियो डाल ही देती हूँ। और बस इस तरीके से आप देख सकते हैं किस तरीके से मैं फिनिशिंग कर रही हूँ, इसी तरीके से आप भी कीजिएगा। और अगर आपके पास ओ एच पी शीट है तो उससे अगर आप फिनिशिंग देंगे तो सच में बहुत अच्छे से आपका केक जो है फिनिशिंग होगा। तो ये रहा हमारा रेड वाला <laughs> क्रीम, इससे मैं अपने जो बड़ा वाला केक था उसको मैं आइसिंग कर रही हूँ। तो इसको मैं थोड़ा सा कट कर देती हूँ ताकि थोड़ी सी वीडियो शॉर्ट हो जाए, वरना सच में कई बार ऐसा होता है कि कितनी बड़ी वीडियो बन जाती है और मैंने इसे दुगना स्पीड पे करके रखा है ताकि थोड़ी सी वीडियो जो है शॉर्ट हो जाए, वरना इस तरह के केक बनाने में सच में थोड़ा सा टाइम लग जाता है। और अगर मैं पूरा वही स्लो मोशन में दिखाऊंगी तो पता नहीं ये कितना बड़ा वीडियो हो जाएगा। तो बस इस तरीके से हम अपने केक की फिनिशिंग देंगे। और ये देखिए यहाँ पर मैंने ओ एच पी शीट लिया है, इससे सच में बहुत अच्छी फिनिशिंग होती है। और आपने अगर ध्यान दिया होगा तो शेफ़ भी इस तरह का O H P sheet use करते हैं ताकि वो प्रॉपर जो है अच्छे से फिनिशिंग दे सके। तो ये देखिए मेरे यहाँ पर पूरे अच्छे से जो है ड्राई हो चुका है। अब मैं इसका टेक्सचर आपको दिखाऊँगी। ये देखिए कितना अच्छे से ड्राई हो चुका है, आप इसका साउंड सुन सकते हैं। ये देखिए कितना स्टिफ हुआ है। जस्ट मैं इसे दो उंगलियों से भी मैं पकड़ के दिखा रही हूँ आपको और ये बिल्कुल भी टेढ़ा नहीं हो रहा है। तो आप इस तरीके से आप भी जो है अपने fondant को ड्राई कर सकते हैं और ज़रूरी नहीं कि हमेशा दूध ही चाहिए। अगर आपका मान लीजिए आपने पानी गर्म किया है तो उसके ऊपर इस तरीके से बर्तन को रख के आप ड्राई कीजिएगा। ये देखिए शायद शूट नहीं हो पाया, हर बार सोचती हूँ कि मैं शूट करके दिखाऊँगी कि मैं किस तरीके से अपनी केक को शिफ्ट करती हूँ, पर इस बार भी मतलब कैमरा ऑफ था, मैं क्या बताऊँ। और यहाँ पर जो है मैंने गनाश नहीं लिया है, मैंने क्रीम में ब्लैक कलर मिलाया है और बस इस तरीके से मैं यहाँ पर ये वेब वाली डिज़ाइन दूँगी। और ये जो केक है हमारा स्पाइडरमैन थीम केक था। जी हाँ, आ, मेरे सामने जो रहता है बच्चा उसको स्पाइडरमैन बहुत ज़्यादा पसंद है, तो इसलिए मैंने जो है ये केक बनाया था। और अगर आप ध्यान से देखिए दोनों की हाइट बहुत अच्छी आई है। अगर इस तरीके से हाइट नहीं आएगी तो आप ये वेब वाली डिज़ाइन बिल्कुल भी नहीं बना पाएँगे। बना पाएँगे लेकिन वैसा लुक नहीं आएगा जैसा हमें चाहिए। तो अगर इस तरीके से अगर बड़ा केक का ऑर्डर होता है ना तो सच में और ज़्यादा काम करने में मज़ा आता है। लेकिन उतनी रिक्वायरमेंट नहीं थी केक की, तो मैंने कहा चलो ठीक है, अभी डेढ़ के जी में मैं इसे बना देती हूँ। ये देखिए क्रीम बीच बीच में मेरी टूट रही है और इस तरीके के डिज़ाइन के लिए आपको बिल्कुल सॉफ्ट क्रीम चाहिए। लगे तो आप उसमें न्यूट्रल जेल मिला दीजिए ताकि ये जो है बिल्कुल अच्छे से हमारी वेब वाली डिज़ाइन बने। और थोड़ा सा मैं बिज़ी हो गई थी तो इसलिए मैंने फटाफट से इसका बनाया ये डिज़ाइन जो है, अदरवाइज़ लेकिन अगर आप बनाते हैं तो उसमें जेल ज़रूर मिलाइएगा। तो मैं थोड़ा सा यहाँ पर आपको वीडियो कट करके दिखाऊंगी ताकि ये थोड़ी सी वीडियो जो है शॉर्ट हो जाए। तो इस तरीके से वेब वाली डिज़ाइन भी मैं यहाँ पर बनाऊंगी। ये देखिए कैसे फ्रंट से दिख रहा है। और बस इसे बनाने में सच में थोड़ा सा मुझे डिफ़िकल्ट लग रहा था क्योंकि ये नीचे में है, तो इसलिए मैंने जो है बनाया बड़े ही आराम से, बिल्कुल धीरे धीरे इस डिज़ाइन को बनाया। और इस तरीके से वेब वाली डिज़ाइन जो है ऊपर में बन के रेडी हो गई है। और उसी क्रीम से मैंने यहाँ पर हैप्पी बर्थडे भी लिख दिया। और ये देखिए कितना स्टिफ है मेरा यहाँ पर fondant. और इन सारे जो मैंने डेकोरेशन बनाए थे रैंडमली मैं इसे चिपका दूंगी। और इस तरीके से जो है पूरा केक बन गया है। और I hope कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा कि कैसे मैंने दूध के ऊपर जो है अपने fondant को ड्राई किया है। और अगर आपके पास भी इस तरीके का मॉइस्चर वाला अगर होता है मौसम तो आप इस तरीके से ड्राई कीजिएगा fondant. सच में बहुत ही अच्छे से ड्राई होता है और बहुत ही जल्दी होता है।
तो I hope कि आज की मेरी वीडियो जो है आपको पसंद आई होगी। और केक का जो फाइनल लुक था सच में बहुत ही अच्छा था। और इसके ऊपर मैं एक टॉय भी लगाऊँगी और वो टॉय सच में मतलब क्या ही बताया जाए, इतना ज़्यादा मुझे वो हंड्रेड रुपीज़ का वो टॉय मिला और इतना नाजुक था वो कि मैं क्या बोलूँ। ये देखिए यहाँ पर मैंने ये जो टॉय है लगा दिया है। तो बस यहाँ पर मेरा केक जो है पूरी तरह से बन के रेडी हो चुका है। तो I hope कि आज की मेरी वीडियो से आपने काफ़ी कुछ सीखा होगा। तो मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया लेके, कुछ नया करने के लिए। तब तक के लिए बाय बाय।